Hello guys, good evening, welcome to your YouTube channel younger age. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे National Housing Bank में जो Assistant Manager का वैकेंसी आया हुआ था 2022-2023 Notification का, तो उसमें जो है कितने लोगों ने अप्लाई किए थे इसके रिगार्डिंग मैंने RTI लगाया था, तो उसका रिप्लाई आज आ चुका है। तो इसी के रिगार्डिंग पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। और मेरा Telegram Group भी है, उसको अगर आपने ज्वाइन नहीं किया, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। मैं उसमें सारे वीडियोस के लिंक शेयर करता हूँ और कुछ छोटे छोटे अपडेट आते हैं एग्जाम से रिलेटेड या मेरे से रिलेटेड, सबसे पहले वहाँ पे अपडेट करता हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सो इसके रिगार्डिंग जो है मैंने RTI लगाया था एक महीना पहले, मतलब 13 नवंबर 2022 को। फाइनली आज उसका रिप्लाई आ चुका है। हालांकि ज़्यादा खुश होने वाला कोई रिप्लाई आया नहीं है, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा रिप्लाई आया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Notification में जो वैकेंसीज थी वो 16 वैकेंसीज थी। इसमें जो है जर्नलिस्ट और हिंदी दो मिला के वैकेंसीज थी, तो इसका रिप्लाई आ चुका है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखो टोटल का रिप्लाई नहीं आया हुआ है कि टोटल कितने लोगों ने अप्लाई किया है। देख सकते हैं ये रिप्लाई आ चुका है। मैंने पूरे क्वेश्चन पूछा था कि कैटेगरी वाइज बताओ कि कितने लोगों ने अप्लाई किया था, तो देखो इन्होंने रिप्लाई किया है कि इनके पास अभी तक कोई भी डिटेल जानकारी है नहीं इसके रिगार्डिंग कि टोटल कितने लोगों ने जो है रियल में अप्लाई किया है, ठीक है, कैटेगरी वाइज तो अभी तक अवेलेबल नहीं है, इसलिए इन्होंने रिप्लाई नहीं किया है। अब मैंने दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि कितने वैकेंसीज है Assistant Manager जर्नलिस्ट और हिंदी पोस्ट के लिए, तो आप देख सकते हैं टोटल 16 पोस्ट है, इसमें 15 जो है जर्नलिस्ट के लिए है और एक वैकेंसी जो है ओनली हिंदी के लिए है, ठीक है। देख सकते हैं टोटल 16 वैकेंसी थी, 16 में से ओनली एक वैकेंसी जो है हिंदी के लिए है। अब हिंदी के लिए एससी कैटेगरी में है, एसटी कैटेगरी में है या कौन सी कैटेगरी में, यहाँ पे ये डिस्क्लोज नहीं किया गया है, but yes Assistant Manager Hindi के लिए ओनली एक ही पोस्ट है, ठीक है। बाकी की 15 पोस्ट जर्नलिस्ट के लिए है। I hope आपको समझ में आया होगा। और मैंने एक और चीज़ पूछा था कि वेटिंग लिस्ट में से कितने लोगों को सिलेक्ट किया गया था, तो आप देख सकते हैं जनरल में 3 लोगों को सिलेक्ट किया गया था, ओबीसी से एक, एससी से एक, एसटी से एक और पीडब्ल्यूडी से एक, ठीक है। तो मेरा 2 नंबर पे वेटिंग लिस्ट था टॉप में से, अगर इनमें से कोई ज्वाइन नहीं करता तो शायद मेरा सिलेक्शन हो जाता। हालांकि यहाँ पे आप देख सकते हैं जब हमने रजिस्ट्रेशन किया था तो टोटल इसके 15,000 रजिस्ट्रेशन हुए थे, ठीक है, 15,000 रजिस्ट्रेशन हुए थे। तो आप मान के चलो 7 से 8,000 लोग इसका एग्जामिनेशन देने वाले हैं, ठीक है, 7 से 8,000 लोग इसका एग्जामिनेशन देने वाले हैं। हो सकता है इससे कम भी ये नंबर हो जाए, ठीक है, इससे कम भी ये नंबर हो जाए, क्योंकि 24 तारीख को NHB साथ ही साथ नाबार्ड का भी एग्ज़ाम है, तो काफ़ी लोग NHB का एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, जिस कारण इसमें जो प्रेजेंटी है वो कहीं ना कहीं कम होने वाली है, ठीक है। तो 15,000 लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया था, 7 से 8,000 मेरे हिसाब से जो है एग्जामिनेशन देंगे, इससे कम भी हो सकता है। तो इसके रिगार्डिंग फिर से RTI लगा दिया है, देखते हैं क्या रिप्लाई आता है, फिर मैं आपको जैसे रिप्लाई आएगा तो उसके रिगार्डिंग बता दूंगा, ठीक है। सो यही आपको अपडेट देना था। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.